हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के अपडेट में हम बात करने वाले हैं CSIR भारतीय विश्वविज्ञान अनुसंधान संस्थान की तरफ से यहाँ पे वैकेंसी निकल के आ रही है। तो इसके बारे में पूरा यहाँ पे डिटेल डिस्कशन करेंगे। ऑल ओवर इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो क्या है इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कितनी पोस्ट है, कौन कौन से पोस्ट निकालेंगे, सारी डिटेल इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। सीधा चलते हैं नोटिफिकेशन पे, वहां से सारी डिटेल आपको बताते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं इस नोटिफिकेशन पे हम आ चुके हैं, जो कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में उनतीस अगस्त से चार सितंबर के बीच निकाला गया, उसमें यहाँ पे प्रकाशित किया गया है IITR की तरफ से। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। स्टार्टिंग डेट अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें तो दो सितंबर दो हज़ार बीस के ग्यारह बजे से आप इसमें अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट डेट जो है पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस के शाम पाँच बजे तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट जो हार्ड कॉपी यहाँ पे भी सेंड करना है आपको, तो उसका डेट दिया गया इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार बीस शाम पाँच बजे तक वहाँ पे एड्रेस पे पहुँच जाना चाहिए। और इसके बारे में पूरा आगे डिटेल डिस्कशन करेंगे, कौन से एड्रेस पे है और कौन कौन से रेलिवेंट डॉक्यूमेंट आपको सेंड साथ में करने होंगे। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए पोस्ट की अगर हम बात करें तो टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट निकाली गई, इकतीस पोस्ट है, कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है। पे मैट्रिक्स लेवल सिक्स की आपको यहाँ पे मिल जाएगी। उसके बाद देख सकते हैं टोटल जो यहाँ पे सैलरी रहेगी इक्यावन हज़ार दो सौ चौरानवे यहाँ पे सैलरी आपकी रहेगी। और मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे अट्ठाईस ईयर्स तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टेक्निकल ऑफिसर की बात करें तो तीन पोस्ट निकाली गई है, अनरिजर्व में है तो कोई भी अप्लाई यहाँ पे कर सकता है। पे लेवल यहाँ पे जो है आपका सेवन का रहने वाला है। उसके बाद sixty three thousand nine hundred twenty four यहाँ पे सैलरी रहेगी टोटल। तीस साल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब टोटल सैलरी जो यहाँ पे दिया गया है कि minimum scale including house rent allowance in Lucknow city का जोड़ करके यहाँ पे टोटल यहाँ पे बताया गया है। आगे बात करते हैं इसके लिए कौन कौन से यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन मांगा गया। तो सबसे पहले यहाँ पे पोस्ट कोड दिया है, reservation status, number of vacancy कितनी है, वो सारा का सारा यहाँ पे दिया हुआ है। तो आप यहाँ से पोस्ट कोड जो है चेक कर सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट बायोलॉजिकल साइंस की अगर हम बात करें तो इन वैकेंसी के लिए देख सकते हैं फर्स्ट क्लास बीएससी का डिग्री होना चाहिए, with biology as a major subject होना चाहिए एंड विथ वन ईयर का आपका जो है फुल टाइम प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए, या नहीं तो आपका एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रेलिवेंट डिसिप्लिन में। तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और किस टाइप का यहाँ पे जॉब रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पे साथ में दिया हुआ है। उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट बायोलॉजिकल साइंस यहाँ पे दिया गया है, इसके लिए पोस्ट कोड ये रहेगा। और इसमें जो है आपका फर्स्ट क्लास बीएससी का degree with biology as a major subject आपका होना चाहिए और साथ में एक साल का जो है आपका फुल टाइम प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन या नहीं तो एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास है कंप्यूटर साइंस में, ग्राफिक्स डिजाइनिंग में फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। और आगे यहाँ पे देख लीजिए अगला पोस्ट की अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पे तो पोस्ट कोड आपको देखने को मिल जाएगा। इसमें टेक्निकल असिस्टेंट केमिकल साइंसेज के लिए यहाँ पे फर्स्ट क्लास बीएससी की डिग्री मांगी हुई है with chemistry as a major subject and एक साल का यहाँ पे भी फुल टाइम प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन या फिर एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए द रेलिवेंट डिसिप्लिन में। और यहाँ पे देख लीजिए टेक्निकल असिस्टेंट स्टैटिक्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो फर्स्ट क्लास का बीएससी मैथ्स में या स्टैटिक्स में आपका होना चाहिए, साथ में एक साल का फुल टाइम प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन यानी तो एक साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए रेलिवेंट डिसिप्लिन में, तो अप्लाई आप कर सकते हैं। जॉब रिक्वायरमेंट क्या है यहाँ पे दी हुई है।
उसके बाद अगली पोस्ट है आपका टेक्निकल असिस्टेंट लाइब्रेरी साइंस की। तो यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट क्लास बीएससी साइंस है, साथ में लाइब्रेरी साइंस की यहाँ पे डिग्री भी मांगी गई है। टेक्निकल असिस्टेंट सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो फर्स्ट क्लास आपने डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी में किया हुआ है तो अप्लाई कर सकते हैं, जो कि मिनिमम तीन साल का आपका होना चाहिए, लेकिन लैटरल एंट्री के केस में अगर दो साल का है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पे बोला गया है कि एक्सपीरियंस दो साल का आपका होना चाहिए रेलिवेंट एरिया में। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सेम यहाँ पे डिप्लोमा डिग्री मांगी गई है और यहाँ पे भी एक्सपीरियंस जो है आपका दो साल का यहाँ पे मांगा गया है, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद अगला यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट कोड दिया हुआ टेक्निकल ऑफिसर सिविल इंजीनियरिंग में, तो ये है टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट, इसमें आपका बी बी टेक मांगा हुआ है सिविल में, या नहीं तो इक्विवेलेंट विथ पचपन परसेंट मार्क्स आपके पास होना चाहिए रिलेटेड डिसिप्लिन में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आगे यहाँ पे देख सकते हैं टेक्निकल ऑफिसर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करें तो बी बी टेक आपका इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए और इक्विवेलेंट जो है पचपन परसेंट मार्क्स यहाँ पे होने चाहिए आपके। टेक्निकल ऑफिसर लाइब्रेरी साइंस की बातें करें तो मास्टर्स डिग्री लाइब्रेरी साइंस में होना चाहिए विद पचपन परसेंट मार्क्स होना चाहिए after first class BSc science में, तो उसके बाद आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जॉब रिक्वायरमेंट क्या है यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद आगे यहाँ पे कुछ चीज़ें दी हुई है, आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं इसको। Mode of examination for above technical assistant या टेक्निकल ऑफिसर की क्या क्या रहने वाली है, तो यहाँ पे mode of examination O M R based या कंप्यूटर बेस्ड ऑब्जेक्टिव टाइप का मल्टीपल चॉइस एग्जामिनेशन आपका होने वाला है। मीडियम ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन जो आपका होगा इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही होगा एक्सेप्ट इंग्लिश लैंग्वेज, ठीक है। उसके बाद आपका स्टैंडर्ड ऑफ एग्जामिनेशन होगा पोस्ट कोड एक से लेकर इकतीस तक के लिए डिप्लोमा या ग्रेजुएशन लेवल का क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और पोस्ट कोड टी थर्टी टू से लेकर के टी थर्टी फोर तक यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या फिर पोस्ट ग्रेजुएट यानी बी ए बी टेक लेवल का यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो 200 क्वेश्चन रहेंगे और टोटल यहाँ पे तीन घंटे का एग्जाम आपका होने वाला है। अब ये तीन घंटे का एग्जाम में आप देख सकते हैं तीन पेपर यहाँ पे लिया जाएगा। तो पहला पेपर है आपका एक घंटे का, ठीक है, उसमें आपसे मेंटल एबिलिटी के फिफ्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, हंड्रेड मार्क्स के रहेंगे, कोई भी निगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं रखी गई है। मेंटल एबिलिटी में आपसे क्या क्या पूछे जाएंगे तो जनरल इंटेलिजेंस, उसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, उसके बाद रीजनिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग, उसके बाद सिचुएशनल जजमेंटल के क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाएंगे। उसके बाद पेपर सेकंड की बात करें तो यहाँ पे तीस मिनट का पेपर होगा जिसमें जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, सेवेंटी फाइव मार्क्स के रहेंगे, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स के यहाँ पे रहने वाला है, एक जो है निगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहने वाली है। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज के पच्चीस क्वेश्चन पचहत्तर मार्क्स के और यहाँ भी निगेटिव मार्किंग वन मार्क की रहने वाली है। पेपर थर्ड में आप बात करें टाइम अलॉटेड आपका नाइन्टी मिनट का होने वाला है। सब्जेक्ट की बात करें तो कंसर्न सब्जेक्ट जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई करेंगे उसी का यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, तीन सौ मार्क्स का रहेगा, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का रहेगा, एक नंबर की यहाँ पे निगेटिव मार्किंग रहेगी एवरी रॉन्ग आंसर के लिए। उसके बाद कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन एंड कंडीशन यहाँ पे दिए हुए कि बेनिफिट अंडर काउंसिल सर्विस, तो यहाँ पे उसके बारे में लिखा हुआ है। उसके बाद अदर कंडीशन कुछ दिया गया कि केवल इंडियन सिटीजन यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे जितने भी एप्लीकेंट्स हैं वो सारे के सारे एप्लीकेंट्स पाँच अक्टूबर 2020 तक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। उसके बाद यहाँ पे और भी जानकारी दी हुई है कि the date of determining the upper age limit या फिर क्वालिफिकेशन एंड जितने भी एक्सपीरियंस मांगा गया है जिस पोस्ट के लिए उसका डेट जो है आपका पाँच अक्टूबर 2020 यानी लास्ट डेट के अनुसार यहाँ पे काउंट किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कुछ और इन्फॉर्मेशन दी हुई है। रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा गवर्नमेंट रूल के अनुसार। पाँच साल का एस सी को छूट है एज में, तीन साल का ओबीसी को, बाकी डिटेल यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आगे हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पे कैसे अप्लाई आपको करना है तो यहाँ पे दिया हुआ है कि इसका Official Website पे जाना है, इसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, वहाँ से जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। दो सितंबर से लेकर के आप पाँच अक्टूबर 2020 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इसके जो ऑफलाइन मोड में जो आपको भेजना है प्रिंट आउट हार्ड कॉपी निकाल करके रिलेवेंट डॉक्यूमेंट के साथ उसका डेट यहाँ पे दिया है इक्कीस अक्टूबर 2020 शाम पाँच बजे तक वहाँ पे जो है सेंड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ी आपका हंड्रेड रुपीज़ रहने वाला है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी में जो भी आपका ई रिसिप्ट निकलेगा उसका कॉपी निकाल लेना है प्रिंट आउट और उसको भी साथ में एप्लीकेशन फॉर्म के हार्ड कॉपी के साथ सेंड करना होगा। उसके बाद देख सकते हैं अगर आप एस सी एस टी है, पी डब्ल्यू डी वुमेन है, regular C S I R employee है या फिर अब्रोड कैंडिडेट्स हैं तो यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी देने की ज़रूरत आपको नहीं है। उसके बाद आगे यहाँ पे दिया गया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं, किस साइज में अपलोड करने हैं, तो उसके बारे में सारा डिटेल यहाँ पे दिया हुआ है। अब यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि candidate applying for the more than one post must submit separate application form for the each post indicating the code number of the post. यानी एक से ज़्यादा पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हो सेपरेटली आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ईच पोस्ट के लिए आपको अलग अलग फॉर्म फिल करना होगा। उसके बाद प्रिंट आउट आपको निकाल लेना, एप्लीकेशन फॉर्म जब फिल कर लेंगे उसके बाद उसके साथ जितने भी अपने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे मांगेंगे उसका लिस्ट भी नीचे यहाँ पे दिया हुआ है, वो मैं बाद में बता दूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स को सेल्फ अटेस्टेड करके और सेंड करना है। सेल्फ अटेस्टेड अगर आपको नहीं आता किस तरह करते हैं तो आई बटन में सिंपली क्लिक करेंगे, वहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगा कि सेल्फ अटेस्टेड किस तरह से करते हैं और उस वीडियो को देखने के बाद आप जो है सेल्फ अटेस्टेड यहाँ पे कर लेंगे। जो भी इन्वेलप में आप ये हार्ड कॉपी भेजेंगे वहाँ पे देख लीजिए लिखना है उसके ऊपर application for the post of किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, पोस्ट कोड भी साथ में लिख देना है। उसके बाद उसको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा सेंड करना है, जो कि यहाँ पे दिया गया डेट इक्कीस अक्टूबर 2020 शाम पाँच बजे से पहले यहाँ पे पहुँच जाना चाहिए, जो कि एड्रेस यहाँ पे आपको दिया गया है, इस एड्रेस पे आपको सेंड कर देना है। यहाँ पे और भी जानकारी दी हुई इससे रिलेटेड, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेंड आपको करने हैं। तो यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट का लिस्ट देखने को मिल जाएगा कि एक recent passport size colour photographs आपको चाहिए, self attested photocopy ten twelve certificate marksheet indicating date of birth certificate, उसका self attested photocopy twelve certificate marksheet, उसके बाद self attested photocopy higher education qualification. तो यहाँ पे सारे लिस्ट दिए हुए आपके केस में जो भी यहाँ पे एप्लीकेबल है सब कुछ आपको यहाँ पे सेंड कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसका लिंक जो है दो सितंबर 2020 को एक्टिवेट कर दिया जाएगा, तो इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। और इस पीडीएफ को आप पढ़ना चाहते हैं, इस एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ के पीडीएफ को, तो ये जो है Telegram Channel पे मिलेगा, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो वहाँ से जाकर के टेलीग्राम से इसको डाउनलोड करना है और वहाँ से आप रीड कर सकते हैं डिटेल में इस नोटिफिकेशन को। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, नया चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching this video.